देहलिया बहुकोटी अभकारी हगरना आरूप प्रक्रनक्के समंध पटंते देहली सियम अरविंद केजरिवाल जेलू पालागिदरू इदाध बलिका वरू मध्यंतरा जामी नन्ना परदुकोंडू आचे कूडा बंदिदरू चुनावने प्रचा रक्कियांता जामी निनना मेले होरबंदिदरू तिनो अरविंद केजरिवाल वर मध्यंतरा जामी नू अंतियवागिरूवा हिनले यली केलवेक्षण अगलली मत्ते तिहार जेलिगे केजरिवाल वरना शिफ्ट माडला आगत्ता है वंदने तारिकीन वरेगे अवरिगे बेल सिखित्तू इदिगा वंदने तारिकीगे 9 कूडा आंकय वागरो द्रिंदागी इंदू केलवेक्षण अगलली अवरू मत्ते तिहार जेलिगे शिफ्टागली दारे तिहार जेलिगे मरलुवा मुन्ना केजिरिवाल टेंपल रन्न कूडा आरंभा माडिदारें मंदिरगलिगे भेटी कोड़ता आईदारें इदे संद्रबुदली देहली सियम राज घाटनली इरुवन तहां महात्मा गांधी समाधिगे नमिसी पूजे कूड़ सलिके माडिदारें अधादनंतरा हनुमान मंदिरदली मुख्यमंत्री अरविंद केजिरिवाल पूजे कूड़ सलिके माडिदारें केलवेक शनगलली तिहार जैलिगे अरविंद केजरिवाल मरण दिदार है और इस किसम की ताना-शाही अपने देश को भरदाश्त नहीं है बगजजजग सिंग ने का था ना कि जब सता ताना-शाही हो जाए तो जेल जिम्मेदारी बन जाती है सब की जिम्मेदारी है जेल में जाना इसके खिलाफ वाज उटाना बगत सिंग के चेले हैं बगत सिंग देश को बचाने के लिए देश को अजाद कराने के लिए जेल गए थे बगत सिंग देश को अजाद कराने के लिए फांसी पे चड़े थे हम देश को बचाने के लिए जेल जा रहे हैं इस वार जब जा रहा हूँ मुझे नहीं पता अब मैं कब वापस आउँगा मुझे नहीं पता ये क्या करेंगे मेरे साथ जेल में लेकिन मुझे कोई परवानी है जो मर्जी करें अगर भगत सिंग फांसी पे चड़ गा है मैं अभी राजखाट गया था सभी साथियों के साथ मात्मा गांदी की समाधी पे हम लोगों ने श्रधांजली दी गांदी जी ने इस हमारे देश से ताना शाही का अंत किया था वो हमारे लिए प्रेरनस स्त्रोत है उसके बाद हम कुनाट प्लेस गए हनुमान मंदिर वहां पे हमने हनुमान जी के मंदिर में जाके हनुमान जी का अश्रवाद लिया चार तारीख को भी मंगलवार है भली करेंगे बजरंगबली करेंगे की नहीं करेंगे बोल बजरंग बली की इनका नास करेंगे ताना शाहों का नास करेंगे अपने को किसी व्यक्ति विशेश से अपनी कोई दुश्मनी नहीं है अपनी दुश्मनी ताना शाही से है ताना शाही बरदाशनी है अपने को तो चार तारिक को भी मंगलवार है और बजरंग बली का मेरे उपर पार्टी के उपर बहुत आशिरवाद है देश के उपर बहुत आशिरवाद है मैं प्राथना करने गया था बजरंग बली को कि है बजरंग बली मेरे देश को बचा लो अभी कल exit poll आए हैं मेरे से लिखवा लो सारे exit poll फरजी हैं बिलकुल फरजी हैं एक exit poll वाले ने राजस्तान में टोटल 25 सीट है उसमें 25 में से 33 दे दिये उनोंने BJP को उपर से आया होगा भई BJP को जादा देने है तो उसने का मोदी जी क्या याद रखोगे आप भी आपको 25 में से 33 दे दिये तो पूरा का पूरा फरजी है पूरा exit poll फरजी है लेकिन असली मुद्ध ये है इनको गिंती से तीन दिन पहले फरजी exit poll कराने की क्या जरूर रख थी ये समझने वाली बात है मेरे को भी समझ नहीं आया कई सारे लोगों की कई सारी बातें चल रही है एक ये चल रहा है कि इन्हों ने मशीनों का घुटाला कर दिया लेकिन मैंने संदीप पठक को भी बोला है और मैं सारे इंडिया गडवंदन की पार्टियों को बोलना चाहता हूं अपने अपने काउंटिंग एजेंट को बोल दो पूरी तरह से सतर्क रहे आखरी तक अगर हार भी रहे हैं तब भी उठके ना आए कई बार क्या होता है एक राउंड में दो राउंड में तीन राउंड में हार गए तो उठके चले जाते हैं उठके नहीं जाना सबसे लास्ट में रैंडम जितने बूत होते हैं यह मेशिन होती है उसकी पर्चियां पड़ती है उन पर्चियों में से 5% पर्चियां उठाई जाती है उन 5% EVM की मैचिंग वीवी पैट की स्लिप से कराई जाती है वीवी पैट पे जो स्लिप है उसकी काउंटिंग होती है जोसे बैलेट पेपर की काउंटिंग होती थी और उसकी काउंटिंग और EVM की चेकिंग होती है दोनों की एक भी मशीन अगर मैच ना करे तो वहाँ चुनाव रद कर दिया जाता है तो अगर आपने ये चेकिंग कर ली वहाँ पे तो इसका मतलब फिर EVM का घुटाला हम बचा सकते हैं फिर EVM के घुटाला अगर कर खा इन्होंने तो हम उसको एक्सपोज कर सकते हैं तो सब लोगों ने लास्ट तक रुक के आपका कैंडिडेट हार भी रहा है तब भी आखरी तक रुक के आपको ये EVM की चेकिंग करा के आनी है EVM और VVPAT की मैचिंग करा के आनी है एक ठोड़ी ये चल रही है कि इन्होंने इतना ज़्यादा सीटें इसलिए दिखाई क्योंकि इनके लोगों ने शेर मार्केट में इन्वेस्ट कर रखा है और कल जब शेर माट के खुले तो बंपर होगा तो ये अपने शेर बेच बाच के खुद तो निकल लेंगे बाकी एक ठोड़ी ये चल रही है कि अफसर शाही पे दबाव डालने के लिए अगले तीन दिन में अफसरों से उल्टे सीधे काम कराने के लिए एक माहौल बना दिया गया भई आ तो हमी रहे हैं तो हमारी बात मानो उल्टे सीधे काम करो काउंटिंग में गड़बड कराएंगे सब कुछ करेंगे लेकिन फिर से मैं कह रहा हूँ अपने को, अपने काउंटिंग एजेंट, ARO, सब आरो सब लोगों को अपने को ट्रेन करके भेजना है और अपने को चुकरना रहना है बाद में हम कहते रहे हैं इन्होंने ये कर दिया उसको कोई फाइदा नहीं होगा अभी अपने को चुकरना रहना है एक छोड़ी ये चल रही है कि अगर इन्होंने कली कम सीट दिखा दी होती एग्जिट पॉल वालोंने तो हो सकता है कि इन दोनों के खिलाफ RSS में और BJP में कली बगावत शुरू हो जाती चार तारिक तक इंतजारी नहीं होता हो सकता है तो कई सारी ठोरी चल रही है लेकिन अपने को सतर्क रहना है चोकनना रहना है मेरा अपना मानना है कि चार तारिक को इनकी सरकार नहीं बन रही है ये एक्जिट पॉल से घबराने की जूरुती नहीं ये माइंड गेम है इनका माइंड गेम खेल रहे है आपको discourage करने के लिए depression में डालने के लिए बिलकुल नी जाना आप उस से जाओ कि आप जीत रहे हो आप अपने उस confidence से जाओ कि आप जीत रहे हो और आखरी तक आपको बैठे रहना है किसी भी हालत में बैठे रहना है आपको हमें हर एक को लड़ना पड़ेगा यह चुनाव किसी पार्टी का या किसी नेता विशेश का नहीं है यह चुनाव इस देश को बचाने के लिए है इस देश में जंतंतर को बचाने के लिए है जिसके लिए भगत सिंग, गांडी जी सब लोग लड़े थे वही माहौल आज है जिस तरह से हमने अंग्रेजों को उटाये था आज इस सब्ता को अपने को हटाना है तो मैं सभी आप सब लोगों का सभी साथियों का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ बहुत साथ मिला आप लोगों का इन 21 दिनों में अब जब भी मैं लौट के आओंगा फिर मिलेंगे आप लोगों से तब तक के लिए अलविदा सारे लोग अलामाजनी पार्टी के लिए परचार नहीं किया सारी पार्टियों के लिए परचार किया बंबई भी गया भीवंडी भी गया हर्याना भी गया सब्सक्राइब कोट ने इनकी मौलत दी थी मैं तहे दिल से सुप्रीम कोट का शुक्रिया दा करना चाहता हूं बहुत-बहुत उन्होंने चुनाव प्रचार करने के लिए मुझे ये मौलत दी थी 21 दिन कल पूरे हुए अब यहां से मैं सीधा तिहार जा रहा हूं यह 21 दिन मेरे लिए बहुत विस्मर्नी है मैंने एक भी मिनिट खराब नहीं किया